नमस्कार साथियों, LM STUDY AND JOB पर मैं MP आपका स्वागत करता हूं। आज हमने ये सीरीज स्टार्ट किया है 2nd grade के लिए, जो ये drashan shastra से संबंधित यहाँ पर आपको क्लासें मिलेगी। 2nd grade में जितना भी सिलेबस है उस पूरा सिलेबस के जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पीछे परीक्षा में आए हुए क्वेश्चन है, वो सब आपको इस चैनल के माध्यम से देखने को मिलेंगे और उसकी प्लेलिस्ट प्लेलिस्ट बना देंगे। प्लेलिस्ट के माध्यम से आप देख सकते हैं। आपकी जो तैयारी है उसकी और ज़्यादा अच्छी हो सके, बढ़िया हो सके, तो उसके लिए हमने ये प्लेलिस्ट स्टार्ट किया है। ये परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है। आज ये drashan shastra की क्लास है, जिसमें drashan shastra में कौन कौन सी टॉपिक है, तो इसमें टॉपिक है वेदों एवं उपनिषदों का मूल दर्शन, गीता का निष्काम कर्म, नैतिक अवधारणाएं, जैन दर्शन, बौद्ध दर्शन और गांधी, सुकराती पद्धति, कार्टेशियन पद्धति, सुखवाद, उपयोगितावाद, काट कांट नीतिशास्त्र, संकल्प की स्वतंत्रता, दंड के सिद्धांत, ये सब क्या आपके जो drashan shastra में सिलेबस ये टॉपिक ये टॉपिक है। इस टॉपिक के माध्यम से हम जो पीछे परीक्षाओं में किस प्रकार क्वेश्चन आते हैं वो क्वेश्चन करवाएंगे और जो कौन से क्वेश्चन महत्वपूर्ण है वो भी आपको देखने को मिलेंगे। तो अब क्वेश्चनों की शुरुआत करते हैं। अब देखो यहाँ पर पीछे परीक्षा में क्वेश्चन आया हुआ क्वेश्चन है, वही हम करवा रहे हैं। ये तो यहाँ पर आप देख रहे हैं विगत परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्न है। एक नंबर प्रश्न है, वेदों में चर्चित रीत का अर्थ नहीं है। जो वेदों में चर्चित रीत है उसका अर्थ नहीं है, क्या नहीं है? नैतिक नियम, जगत की अवस्था, प्राकृतिक नियम, ऋषियों द्वारा बनाई गई अवस्था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर। ये क्या है रीत है? रीत का अर्थ है नहीं है, ऋषियों द्वारा बनाई गई व्यवस्था, ये क्या है रीत का अर्थ है नहीं है। तो इसमें चार नंबर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है दो नंबर क्वेश्चन, वेद और उपनिषद में मुख्य अंतर है। तो वेद और उपनिषदों में मुख्य अंतर क्या है? तो ये 2nd grade 2010 में आया हुआ क्वेश्चन है। तो देखते हैं मुख्य अंतर, प्रमुख अंतर क्या है। वेद ऋषियों की ऋचाएं हैं और उपनिषद ओशो अपौरुषेय है। तो ये क्या है? तो ये गलत दिया हुआ है। वेदों का ज्ञान स्पष्ट है और उपनिषदों का ज्ञान अस्पष्ट है, ये भी क्या इसमें गलत दिया हुआ है। तीन नंबर है, वेद में क्रम प्रमुख है, उपनिषदों में ज्ञान प्रमुख है, ये क्या है इसमें सत्य दिया हुआ है। ये क्या प्रमुख अंतर है वेद और उपनिषदों में? तो चार तीन नंबर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है तीन नंबर क्वेश्चन, उपनिषदों को वेदांत इसलिए कहा जाता है क्योंकि, तो उपनिषदों को वेदांत क्यों कहा जाता है, किस लिए कहा जाता है? क्योंकि ये वेद के अंतिम भाग है। ये क्या है? वेद के अंतिम भाग है। इनमें गंभीर तात्विक विवेचन हुआ है। इसमें क्या हुआ है? गंभीर तात्विक विवेचन हुआ है। तो तीन नंबर राइट आंसर हो जाएगा। 2010 में आया हुआ क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट है।
चार नंबर क्वेश्चन है, संसद भारतीय दर्शन का प्राथमिक स्रोत माना जाता है। संसद भारतीय दर्शन का प्राथमिक स्रोत कौन सा माना जाता है? वेद, पुराण, उपनिषद या वेदांत? तो कौन सा माना जाता है? तो इसमें एक नंबर राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा माना जाता है? वेद माना जाता है। नेक्स्ट है पाँच नंबर क्वेश्चन, वेदों के अनुसार पूरे ब्रह्मांड का संचालन सिद्धांत है। वेदों के अनुसार पूरे ब्रह्मांड का संचालन सिद्धांत कौन सा है? तो ऋत है। कौन सा है? ऋत है। दो नंबर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है छह नंबर क्वेश्चन, उपनिषदों के अनुसार श्रेष्ठतम आदर्श है। उपनिषदों के अनुसार क्या है? श्रेष्ठतम श्रेष्ठतम आदर्श है। तो क्या आदर्श क्या है श्रेष्ठतम? तो वो मोक्ष है। क्या है? मोक्ष है। ये सेकंड ग्रेड 2013 में आया हुआ क्वेश्चन है। जो पीछे बढ़ती हुई है दो तीन सेकंड ग्रेड की, उसके सारे क्वेश्चन हमने सम्मिलित किया है इस क्लास के माध्यम से। तो नेक्स्ट है सेवन नंबर क्वेश्चन, एकेश्वरवाद का अर्थ है। तो एकेश्वरवाद है उसका क्या अर्थ है? तो उसका अर्थ है तीन नंबर राइट आंसर हो जाएगा, केवल एक ही ईश्वर की सत्ता में विश्वास है। तो एकेश्वरवाद वाले व्यक्ति जो मानने वाले व्यक्ति क्या मानते हैं कि केवल एक ही ईश्वर की ईश्वर की सत्ता में वो विश्वास करते हैं, यानी एक ही ईश्वर है, एक ही ईश्वर है, उसमें विश्वास करते हैं। नेक्स्ट है आठ नंबर, निम्न में से क्या वेद के अंग नहीं है? तो इनमें से कौन सा है वो वेद के अंग नहीं है? संहिता, पुराण, ब्राह्मण्य, ब्राह्मण, आरण्यक। तो इसमें क्या है? पुराण है, ये वेद के अंग नहीं है। तो दो नंबर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, उपनिषद शब्द का अर्थ है। जो उपनिषद शब्द आपने पीछे सुना होगा या कहीं पढ़ा होगा, तो उस शब्द का अर्थ क्या है? तो सेकंड ग्रेड 2014 में आया हुआ क्वेश्चन है। उपनिषद शब्द का अर्थ है गुरु के समीप निष्ठापूर्वक बैठना। उपनिषद शब्द का अर्थ क्या है? गुरु के समीप निष्ठापूर्वक बैठना। तीन नंबर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, वैदिक समाज में ऋत का अर्थ है। वैदिक साहित्य, सॉरी, वैदिक साहित्य में ऋत का अर्थ है। तो वैदिक साहित्य में ऋत का क्या अर्थ है? तो ऋत का अर्थ है शाश्वत नैतिक ब्राह्मण ब्राह्मणीय व्यवस्था। इसमें तीन नंबर राइट आंसर हो जाएगा। ये क्या है? वैदिक साहित्य में ऋत का अर्थ है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से क्या वेदों का भाग स्वीकार नहीं किया जाता है? निम्नलिखित में क्या वेदों का भाग स्वीकार नहीं किया जाता है? तो ये सेकंड ग्रेड स्पेशल एजुकेशन 2015 में आया हुआ क्वेश्चन है। तो कौन सा स्वीकार नहीं किया जाता है? पुराण है वो स्वीकार नहीं किया जाता है। तीन नंबर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है बारह नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा वेदत्रीय वेदत्रीय में सम्मिलित नहीं है? वेदत्रीय में इनमें से कौन सा शामिल नहीं है? ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद और सामवेद। तो कौन सा शामिल नहीं है? तीन नंबर राइट आंसर हो जाएगा अथर्ववेद है, ये क्या इसमें सम्मिलित नहीं है। नेक्स्ट है तेरह नंबर क्वेश्चन।
उपनिषद के कथन अहम ब्रह्म अहम ब्रह्मास्मि का अर्थ है। तो उपनिषद के कथन अहम ब्रह्मा ब्रह्मास्मि का क्या अर्थ है? तो इसका अर्थ है कि मैं ही ब्रह्म हूं। क्या अर्थ है? मैं ही ब्रह्म हूं। चार नंबर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न उपनिषद में हम नचिकेता और यम के मध्य एक ज्ञानपूर्ण संवाद पाते हैं। इस प्रसिद्ध उपनिषद का नाम है, तो उस प्रसिद्ध उपनिषद का क्या नाम है? कठोपनिषद है। कठ प्लस उपनिषद यानी कठोप कठोपनिषद है उसका नाम। चार नंबर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है पंद्रह नंबर, वेद एक प्रस्तावित कर वेद यह प्रस्तावित करते हैं कि सारा ब्रह्मांड एक व्यवस्थित इकाई है। वेद क्या करता है? यह प्रस्तावित करता है कि सारा ब्रह्मांड एक व्यवस्थित इकाई है जो एक सर्वव्यापी नियम के अंतर्गत है। इस नियम का नाम है, तो इस नियम का क्या नाम है? तो इस नियम का नाम है ऋत का नियम। क्या नाम है? ऋत का नियम है। तीन नंबर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों सोलह नंबर क्वेश्चन, एक तत्ववाद के बीज मिलते हैं। जो एक तत्ववाद है उसके बीज है वो कहाँ मिलते हैं? सेकंड ग्रेड जो स्पेशल संस्कृत एजुकेशन है उसमें दो हज़ार अठारह में आया हुआ क्वेश्चन है। तो एक तत्ववाद के बीज मिलते हैं तो कहाँ मिलते हैं? तो तीन नंबर राइट आंसर हो जाएगा वेदों में मिलते हैं। कहाँ मिलते हैं? वेदों में मिलते हैं। नेक्स्ट है सत्रह नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस देवता को रित का संरक्षक कहा जाता है? तो निम्नलिखित में से किस देवता को रित का संरक्षक कहा जाता है? तो वो देवता कौन है? इंद्र है, अग्नि, वरुण और विश्वकर्मा। तो इनमें से कौन सा है? वरुण है। तीन नंबर राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा है? वरुण है। नेक्स्ट है, वैदिक दर्शन में सृष्टि उत्पत्ति व्याख्या निम्न में पाई जाती है। जो वैदिक दर्शन में सृष्टि की उत्पत्ति की व्याख्या पाई जाती है वो कहाँ पाई जाती है, किसमें पाई जाती है? तो देखते हैं, नासदीय सूक्त में पाई जाती है, पुरुष सूक्त में पाई जाती है, हिरण्यगर्भ सूक्त में पाई जाती है। तो चार नंबर राइट आंसर हो जाएगा, उपयुक्त सभी में पाई जाती है। चार नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है उन्नीस नंबर, उपनिषदों में जागृत अवस्था में आत्मा को कहा जाता है। उपनिषदों में जो जागृत अवस्था होती है तो उसको क्या कहा जाता है? उसको वेस्वा वैश्वानर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? वैश्वानर कहा जाता है। एक नंबर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है बीस नंबर क्वेश्चन, तत्वमसि संबंध दर्शाता है। तत्वमसि यह संबंध दर्शाता है तो किसका संबंध दर्शाता है? तो वो दर्शाता है आत्मा और ब्रह्म का। किसका दर्शाता है? आत्मा और ब्रह्म का संबंध दर्शा संबंध दर्शाता है। तो इसमें दो नंबर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है इक्कीस नंबर क्वेश्चन।
उपनिषद मुख्य रूप से है, तो उपनिषद मुख्य रूप से क्या है? वो है भारतीय दर्शन व आध्यात्मिक का स्रोत है उपनिषद। उपनिषद क्या है? भारतीय दर्शन व आध्यात्मिक का स्रोत है। नेक्स्ट है बाईस नंबर, उपनिषद औपनिषदिक आत्मा की अवस्थाओं के ठीक ठाक अनुक्रम का चयन करें। तो आत्मा जो औपनिषदिक आत्मा की अवस्था के ठीक ठाक अनुक्रम का हमें चयन करना है। तो कौन सी है? जागृत, स्वपन, सुसुप्ति, तुरिया। इसमें दो नंबर राइट आंसर हो जाएगा। ये क्या है? सही अनुक्रम, ठीक ठाक अनुक्रम है। नेक्स्ट है, वैदिक सभ्यता का विकास विभिन्न चरणों में हुआ है। जो वैदिक सभ्यता है तो उसका विकास है वो विभिन्न चरणों में हुआ है। तो इसका कौन सा सही क्रम है, क्रम सही कौन सा है वो हमें बताना है। देखते हैं कौन सा क्रम है वो सही है इसमें। तो इसमें सर्वप्रथम है अनेक अनेकेश्वरवाद, तो ये क्या है, एक नंबर आ जाएगा। उसके बाद है बहुदेववाद, बहुदेववाद, उसके बाद एकेश्वरवाद और अंत में क्या है, एक तत्ववाद है। तो इसमें B C A D C A B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है, एकेश्वरवाद का अर्थ है, जो हमने अभी नाम सुना था एकेश्वरवाद, तो उसका क्या अर्थ है? तो उसका अर्थ है केवल एक ही ईश्वर की सत्ता में विश्वास करना, केवल एक ही ईश्वर की सत्ता में विश्वास करना, यही क्या एकेश्वरवाद का अर्थ है। तीन नंबर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, परम पुरुषार्थ है, जो परम पुरुषार्थ है वो क्या है? तो वो क्या है, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष। तो परम पुरुषार्थ क्या है? चार नंबर राइट आंसर हो जाएगा, क्या है? मोक्ष है। नेक्स्ट है, उपनिषदों को वेदांत इसलिए कहा जाता है क्योंकि, उपनिषदों को वेदांत इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये वेद के अंतिम भाग है। उपनिषद क्या है? वेद के अंतिम भाग है, इनमें गंभीर तात्विक विवेचन हुआ है। इसमें तीन नंबर राइट आंसर हो जाएगा। इसलिए क्या कहा जाता है? उपनिषदों को वेदांत इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये वेद के अंतिम भाग है, इनमें गंभीर तात्विक विवेचन हुआ है। नेक्स्ट है, उपनिषदों के अनुसार श्रेष्ठतम आदर्श है। उपनिषदों के अनुसार श्रेष्ठतम आदर्श कौन सा है? सुख, भौतिक लाभ, मोक्ष और धर्म। तो श्रेष्ठतम आदर्श कौन सा है? तो वो मोक्ष है। तीन नंबर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है।
उपनिषदों के अनुसार आत्मा और ब्रह्म के मध्य कौन सा संबंध पाया जाता है? उपनिषदों के अनुसार आत्मा और ब्रह्म के मध्य कौन सा संबंध पाया जाता है? तो इसमें तीन नंबर राइट आंसर हो जाएगा, तादात्म्य पाया जाता है, तीन नंबर राइट आंसर। नेक्स्ट है, उपनिषद में निर्गुण ब्रह्म को कहा जाता है। जो उपनिषद है उसमें निर्गुण ब्रह्म को क्या कहा जाता है? अपर ब्रह्म, पर ब्रह्म, साकार ब्रह्म, प्राण ब्रह्म, तो क्या कहा जाता है? तो पर ब्रह्म कहा जाता है। दो नंबर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मांडुक्य उपनिषद के अनुसार आत्मा की कुल अवस्थाएं हैं। मांडुक्य उपनिषद के अनुसार आत्मा की कुल अवस्थाएं हैं, तो कितनी है? चार, पाँच, छह, तीन, तो कितनी है? इसमें एक नंबर राइट आंसर हो जाएगा, चार है। कितनी है? चार। जो हमने drashan shastra था उसका एक, एक जो एक नंबर टॉपिक था वो हमने कंप्लीट करवा दिया है। नेक्स्ट टॉपिक है दो नंबर, गीता का निष्काम कर्म। गीता का निष्काम कर्म, इसके क्वेश्चन है वो हम अगली क्लास में करेंगे। आज की क्लास में हमने जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे, जो पीछे परीक्षाएं आए हुए क्वेश्चन थे, वो हमने करवा दिए हैं। क्लास अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर से जरूर करें। और जो sst से 2nd grade से संबंधित है उन विद्यार्थियों के लिए बता दें कि हम मॉडल पेपर की सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं 150 क्वेश्चनों के, वो आपको, आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्ध होगी। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।